नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो court marriage करना चाहते हैं उनको एज को लेकर के बहुत सारे सवाल मन में हैं और ये भी सवाल है कि गवर्नमेंट जो है वो ये प्रोसेस करने वाली थी कि लड़कियों की शादी की एज बढ़ाने वाली थी, 18 साल से 21 साल करने वाली। एक्चुअल में लड़कियों की शादी की एज है कितनी? 17 साल में अगर घर वाले शादी करा रहे हो तो उस कंडीशन में क्या करें? तो एज से रिलेटेड जितने सवाल होते हैं मैं इस वीडियो में कवर करने की कोशिश। देखिए, सबसे पहला सवाल तो मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट कंसीडर कर रही थी कि लड़कियों की शादी की एज बढ़ा दी जाए, उसको 21 वर्ष कर दिया जाए, 21 वर्ष ही किया जाए, इस पर सुझाव मांगा जा रहा था। अभी के समय में ये न्यूज है कि आने वाले छह महीने तक गवर्नमेंट किसी भी प्रकार से कोई ऐसा चीज नहीं करने जा रही है इसमें लड़कियों की शादी की एज बढ़ा करके 21 वर्ष कर दिया जाए। ऐसा नहीं है, अभी भी लड़कियों की शादी करने की लीगल एज जो है वो 18 साल है और लड़कों के शादी करने की लीगल एज जो है वो 21 वर्ष। तो एक चीज आपके दिमाग में जो कंफ्यूजन है उसको बिल्कुल हटाइए, शादी करने की यही एज है। अब दूसरा जो सबसे बड़ा प्रश्न है वो ये प्रश्न उठता है कि शादी करने की एज यही है, लेकिन क्या करें जब पेरेंट्स 17 साल की एज में अपनी बेटी की शादी कराने लगे, जल्दबाजी में शादी कराने लगे, उस समय उस शादी को कैसे रुकवाएं? तो मैं आपको बताऊं कि जैसे ही अंडर एज कपल की या अंडर एज लड़की की शादी जल्दी होने लगती है तो उस केस में लड़की को ही आगे बढ़ना पड़ता है और लड़की अगर कंप्लेन करे या लड़की का कोई जानकार जाकर के कंप्लेंट करे पुलिस थाने में और जाकर के बताए कि उसकी शादी अंडर एज में हो रही है, तो पुलिस जो है उस शादी को रुकवा सकती है और शादी को ना केवल रुकवा सकती है बल्कि जो लोग इस शादी को करवा रहे होंगे उनके खिलाफ एक्शन भी ले सकती है। तो ये दो चीज तो बहुत क्लियर है जो आप सवालों में पूछते हैं। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न ये होता है आपका एज को लेकर के कि एज में एक डॉक्यूमेंट में ज़्यादा एज है, दूसरे डॉक्यूमेंट में कम एज है, कौन से एज को माना जाएगा? तो मैं आपको बताऊं कि देखो, एज किसी भी डॉक्यूमेंट में कितना ही हो, डेट ऑफ बर्थ मान लीजिए एक डॉक्यूमेंट में 98 है, दूसरे में 2000 है, तीसरे में जो है 96 है, किसको सही मानेंगे? तो इसके बारे में जब आप court marriage करने जाते हैं तो कंसीडर नहीं किया जाता है अलग अलग डॉक्यूमेंट में अलग अलग एज क्यों है। कंसीडर इस बात को किया जाता है क्या सभी डॉक्यूमेंट के मुताबिक लड़की की एज 18 वर्ष पूरी हुई है या नहीं हुई है, लड़के की एज 21 वर्ष पूरी हुई है या नहीं है। अगर सभी डॉक्यूमेंट के हिसाब से एज कंप्लीट हो गया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए एज को प्रूफ करने के लिए, वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाला हुआ है, आप उसको चेक कर सकते हैं। वैसे जल्दी से मैं आपको इसमें बता देता हूँ, एज प्रूफ के लिए बर्थ सर्टिफिकेट हो, दसवीं की मार्कशीट या सर्टिफिकेट जिस पर भी डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ हो, या ड्राइविंग लाइसेंस, ये डॉक्यूमेंट मोटे तौर से सभी जगह कंसीडर किए जाते हैं। आधार कार्ड रेजिडेंस प्रूफ के तौर पे कंसीडर किया जाता है और कोई भी एक आईडी प्रूफ जैसे पैन कार्ड, वोटर आईडी, ये डॉक्यूमेंट्स चाहिए होता है marriage कर। तो अगर आपको court marriage करना है तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। आपको हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर सुबह नौ बजे से लेके शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं और बिल्कुल आराम से कॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से आप हमारे जो भी एग्जीक्यूटिव है उनसे बात कर सकते हैं। आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो उनको बोल सकते हैं कि सर से बात करा दीजिए, वो आपको कॉल कनेक्ट करके मेरे से भी बात करा देंगे। और अगर कोई भी सवाल आपके मन में हो बहुत आराम से पूछिए और उसके बाद से डिसाइड कीजिए कि आपको court marriage करना है या नहीं करना है। लेकिन ध्यान रखिए कि court marriage तभी आप करें जब आप पूरी मैच्योरिटी के साथ ये डिसीजन लें, किसी बहकावे में या किसी किसी भी तरीके से इन्फ्लुएंस में आकर के court marriage का निर्णय मत कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.